ये तो हम सभी जानते हैं कि ग्रूट और rocket MCU का एक आइकॉनिक डुओ है, पर क्या तुम्हें पता है कि वे कैसे मिले और वो कैसे इतने फ्रेंडली बने? चलो बताता हूँ। तो ग्रूट कॉमिक्स के दूसरे संस्करण में ग्रूट को क्री के द्वारा अरेस्ट कर लिया जाता है। पता नहीं उसने क्या क्राइम किया था, बट गिरफ्तारी के समय गार्ड्स उसका बहुत ज्यादा मजाक उड़ाते हैं क्योंकि वो केवल एक ही शब्द बोल सकता था, I am Groot. तो जब ग्रूट को एक जेल में वो बंद कर देते हैं, वहीं पे मुलाकात होती है rocket से, जो पहले ही उस जेल में बंद था। शुरुआती दिनों में rocket बहुत ही ज्यादा अनफ्रेंडली और प्राइवेट था। वो ग्रूट को कहता है कि उसे अकेला छोड़ दे और उससे दूर रहे, लेकिन ग्रूट rocket से बात करने का ट्राई करता रहता था, बट rocket समझता ही नहीं कि ग्रूट क्या बोल रहा है। कुछ महीने बीतने के बाद वो जेल में एक साथ खा रहे होते हैं। ग्रूट एक बार फिर rocket से फ्रेंडली बात करने की कोशिश करता है, बट rocket को इसमें कोई इंटरेस्ट नहीं था। वहाँ rocket कहता है कि उसे छोड़ दें और वो फ्रेंड्स बनाना नहीं चाहता है। अब ग्रूट उससे दूर रहने लगा। कुछ समय और बीतता है और गार्ड फिर से ग्रूट को मारते हैं और इसी वक्त rocket गुस्से में आकर गार्ड से कहता है छोड़ दो उसे और पीछे हटो। गार्ड्स इन दोनों को मारने लगते हैं और फिर उसे जेल में बंद कर देते हैं। और इसी घटना के बाद ग्रूट rocket के लिए उसी जेल में पेड़ का बिस्तर बनाता है। अब उसी रात में जब ग्रूट और rocket सो रहे होते हैं, गार्ड्स जेल में घुसकर लाइट्स को बंद कर देते हैं और दोनों को मारने लगते हैं। लेकिन इस बार वो दोनों तैयार थे। ग्रूट कहता है कि rocket से I am Groot, और इस बार वो समझ जाता है कि उसने क्या कहा है। अब जब ग्रूट समझ जाता है कि rocket उसका लैंग्वेज समझ गया है, तब उसने rocket को बहुत जोर से गले लगा लिया और वो दोनों फाइट करते हैं गार्ड से और जेल से भाग जाते हैं। और इसके बाद हम लोग जानते हैं कि कैसे rocket और ग्रूट एक आइकॉनिक डुओ है। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना।